हालो फ्रेंच विल्कम टो इवान स्वर्ड तो आज पत्समें पनीर इसके लेकर आगी हो मैं पनीर की नहीं नहीं सब्जी बनाते रती हूं से इसके लिए मैं इंडक्षन पे कुकर चड़ा आज पूरी प्रोसेस में कुकर में करूंगी बहुत इंचाट-पट मुचस हुआ ब इस तेल नहीं पति आयए मिर्चि ठीज और tip मैंने चाबूट लासून यान नत रखाएं मिज्ञ पूरी थीए में बहुत है चौटी चूटे मीडियम साइच के प्यास हो हूं से रफP कर लेए लिए थी बास इन को डालनें के बद हम दो मिनुनेंगे और बहुत इन चल्दी में सबजी बंती हो बहुत एग सिम्लामिट्स थी बड़ी है मुटामट्टुक्त में कट कर लिया था एक टमाटर उसी भी कट कर दालना है बस तो सीटी लगाओंगी फिर कुपर ठंडा होने छोड़ देंगे देख सकते हैं अच्छी से प्याज सिम्ला मिर्च टमाटर कुख हो चुके हैं लासन जो हमने खड़े-खड़े लाल मिर्च पॉडर और किचन किंग मसाला बॉडर किचन किंग अच्छा होता है सबजी में डालने के लिए आप किसी भी सबजी में टेस्ट लातेता है तो थोड़े से एक चमचवई डालोंगी उसके बाद हम पनीर को डाल लेंगे और तीन से चार मिर्ट तक हम इसे हाई फ् इस तरह से और बहुत ही जटपड बनती है रोटी हो चाबल हो अप भी प्राठी किसी भी चीज के साथ बहुत ही आम लगते है वनिहर की सब्जी आपको भी कीजिए फराइग करने के जरूद नहीं है कुछ नाहीं मैने मसाली पीसे हो सब कुछ खड़े खड़े लासन की कलि करें अगर आपको अच्छी लगती है तो कमेंट करें और हमारी चैनल को लाइक से और सब्सक्राइब कर लें सब्सक्राइब हमारी अच्छी से भून चुकी है इस स्टेज पर देख सकते हैं दो-दो मिनट पर चला रही हूं नीचे से क्योंकि नीचे से चिपके नहीं अब हम थोड़े से पानी डालेंगे और थोड़े से धनिया पत्ता डाल देंगे और इसे धकन को बस उपर से रख द पांच मिनट बाद उसके बाद हमारी सब्जी बिल्कुल अच्छे से कूख हो चुकी है अब दो मिनट तक और हम इसी तरह से हाई फ्लेम पे चलाएंगे अब हम इंडक्शन बंद कर दी हूं थोड़े धनिया पत्ता डाल कर हम सब्सक्राइब बहुत ही अच्छी यह सब्ज जट पड बनती है अब इसे किसी पी चीज के समय से नास्ते में रोटी के साथ बनाई थी चावल के साथ पिसाफ कर सकते हैं तो इस तरह से मैं देख सकते हैं आपको नवरेफस भी दिखारी उसे बाई थी पनीर की ग्रेवी वाली सब्जी मिठाई स्लाद एंड रोटी थी घ्क्स बर्बाद करू जब्टू कर बादू